तो जैसे उन्हें दोस्तों तो आधम दोग बात करने वालेगे ऐसी घटना के बारे में जो कि आज के समय में काफी ज्यादा मतलब लोग इसको सर्कुलिट कर रहे हैं और ये दावा कोई छोटी मोटी संस्था से यहीं या फिर कोई एक पर्टिकुलर इंसान से नहीं बलकि एक बहुत बड़ी भात की संस्था से निकल गया है जो कि है वेदिक एज्यूकेशन रिशर्च सेंटर से और इन्होंने जो अभी सूर्य गर्ण हुआ था उससे पहले बड़ी मीटिंग बुलाई तो यह न्यूस का में जादा सटलिट हो रही है अब इसमें कितनी सचा ही है और क्या यह घटना किस तरफ हमें इसारा कर रही है में लिज्म का जो में दावा है महाभार्च से ग्रेटेड क्या वो सच है या जूट उसी पह बात करते है तो अभी सूरीगर्ण से कुछ समय पहले ही मतलब एक दून पहले ही जो यह संस्था है यानि कि वेडिक एजुकेशन सेंटर की इनकी एक बैठिक बुलाईगी जिसकी अध्यक्सा कर रहे थे इनहीं के जो मुख्या थे पंडिस सिव पोजन चत्रुवेदी जी उन्होंने इसकी अध्यक्सा की और इन्होंने अध्यक्सा में यह बताया कि अभी जो सूर्य ग्रहन और चंद्र ग्रहन यानि कि एक पक्स में दो ग्रहन इसके उपर मैंने पहले भी आपको एक वीडियो बना के सुचित किया था कि यह बहुत बड़ी घर्नाय कोई ऐसे ही नहीं हो रही है और यूग परिवर्तन से इसका बहुत बड़ा संब्द है उसी कड़ी में जो इस शंस्ता के लीडर थे सिव पोजन जी उन्होंने अध्यक्सा में जितने भी शदश से थे उनसे यह कहा कि एक पक्स में जो दो सूर्यगर्ण आ रहे हैं मतलब दो गरहन आ रहे हैं सूर्यगर्ण और चंद्रगर्ण यह पूरी दुनिया के लिए बहुत बड़ा आसुप संकेत लेकर आएं क्योंकि अभी जो सिच्वेशन बन रही हैं महायुद्गी यानिकी यूक्रेयन वर्सस रस जो रिच्वेशन हैं उनको करने की सलादी यग्यों की सलादी ताकि कैसे भी करके इस महायुद्ग को रोका जा सके और क्योंकि अगर ऐसा नहीं हुआ अगर ऐसे ही सिच्वेशन चलती रही क्योंकि जो सहियोग बनके आएं यह बहुत बड़ा संकेत हैं पूरी दुनिया के लिए क्योंकि इस कड़ी में जो इनकों ने जो इसके पई नाम निकाले वो पूरी दुनिया में बिमारियों का फैलना पूरी दुनिया में विश्व यूद्ग का बहुत तेजी से बढ़ना इस चीज के ऊपर खासकर ग्योर दिया गया उन्होंने कि जो अभी सिच्वेशन बाकायद एक मीटिंग करके बताई क्योंकि एक पक्स में दो ग्रहन आ रहे मैं फिर से आपको बता रहूं उनका मानना था कि यह जो सिच्वेशन बनी है महाभार्थ के बिल्कुल पहले बनी थी महाभार्थ कौन सी आप सभी को जानते है जिनको थोड़ा भी आइडिया नि प्रके थी कि युद्ध होगा कि नहीं होगा पूरे आर्यवर्त में इस चीज की चर्चा हो रही थी उस समय भी यही सयोग बना था जब एक पक्स में दो गरहन देखने को मिले थे शूरी गरहन और चंटरिगारों वैसा ही सेम सयोग देखने को मिल रहा है अभी के समय में इ वो रखिये मालीका में हो रखिये इसके अलवा हाले कि कहीं लोगों दाव किया चाहिए न अस्तेया मस ओ बाबावएंगा हो या तो अगर आप लोग उस चीज में काफी जाद बलीव रखते हैं तो अलग से वह यह लग देख सकते हैं तो ये चीज़ समझ सकते हैं उन्होंने बहुत बड़ा दावा किया और ये एक दो नहीं बलकि कहीं सारे मिल्स वाले चनल ने भी इसको कवर किया है तो आपका क्या कहना है पहले इस बारे में कि ये जो सिस्वेशन बंगी है कहीं न कहीं महाभार 2.0 की तरफ ले जाएगी या फिर महायुद चौथे महायुद की दरफ चौथा महायुद भी बताएं गए गाएं कि कल यूक के यांथ में चौथा महायुद लड़ा जाएं च प्हला नहीं पता तो पहले महायुद जूरन भी देवता और असूर के बीच हुआ ये दूसरा महायुद हुआ रवण प्रभू सरी तरफ च Double Oder घ्रायme न की बीच में भी जो युद हुआ था उसको तीसरा महायुद कहते हैं और अब चौथा महायुद कलकी भगवान कलकी और कली पुरुस के बीच होगा ऐसार जो हमारे पुराने वेदें दावा करते हैं तो अब इस चीज़ों में कितनी सचा ही हो तो आने वाल समय पता चली जाएगा और गुरु काफ़ी लंबह समय से बता रहें कि सभी लोगों को अपना बेसिक सही करना होगा वेदिक नियों पर चलना हूए क्योंकि हमारा धर्म हमेशा से एक ही रहा है वेदिक सनातन सानातन समस्कृती ही हमारी धर्म और बता है आप सब लोगों को बाकी सारे मौड़ने दिल लोगों का मर जाना और बलब बाखी सारे जो आप लोग कहीं चाहिए उस पर सुन सकें तो उनको रिपीट करने से खुछ फायदा नहीं है तो यह सारी चीजों का बड़ा दावा कि उन्होंने आप अपने विचार कमेंट में जो उसे रखिए कि आपको क्या लगता है अवरेडि कर रखें और दुनिया भर में यी सिच्वेशन भी बल रही है तो देखते है कितने लोग जाते हैं अपना काम करते रहेंगे आप लोग अपना काम कीजिए फटाक से कमेंट कीजिए आपको क्या लगता है क्या नहीं लगता है इसके लागर चैनल पर नहीं तो य झाल झाल झाल